C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर पाँच, Sitaro Se aage, सफ़ा सैंतीस। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि Haryana के ज़िला Karnaal के छोटे से कस्बे में हिना नाम की एक छोटी सी लड़की रहती थी। वो हर वक्त अपने ख्यालों में आसमानों की सैर करती रहती। एक दिन उसकी टीचर मिसेस शर्मा ने ऐलान किया कि आज हम एक मशहूर खातून के बारे में पढ़ेंगे। एक ऐसी खातून जिसने खला की तरफ़ उड़ान भरी। मिसेस शर्मा ने खला का सफ़र करने वाली पहली हिंदुस्तानी खातून कल्पना chawla की कहानी सुनानी शुरू की तो सभी बच्चों में जोश भर गया। हिना तो जैसे खुद भी आसमानों के सफ़र पर निकल पड़ी थी। मिसेस शर्मा ने पूछा, क्या आप जानते हैं कि कल्पना chawla यहीं Karnaal में पैदा हुई थीं? सफ़ा अड़तीस। बिल्कुल आपकी तरह। वो आपकी तरह स्कूल जाती थीं और अपने Walid के साथ Hwaijahaz देखना पसंद करती थीं। बच्चों की सरगोशियों के दरमियान हिना ने हाथ उठाया। मैडम, क्या वो वाकई खलाई सफ़र पर गई थीं? जी हाँ, मिसेस शर्मा ने जवाब दिया। उन्नीस सौ सत्तानवे में कल्पना ने स्पेस शटल Colombia पर उड़ान भरी और खला में जाने वाली पहली हिंदुस्तानी खातून बन गईं। उन्होंने ज़मीन से पैंसठ लाख मील की बुलंदी पर छह सौ तिहत्तर घंटे और 43 मिनट गुजारे। हिना और उसकी सहेलियाँ मिसेस शर्मा की बातें ध्यान से सुनती रहीं। वो कल्पना की कामयाबियों और Karnaal से खलाबाज बनने तक का सफ़र बयान करती रहीं। क्लास के बाद हिना और उसकी सहेलियाँ स्कूल के सहन में पुराने बरगद के नीचे बैठी। सफ़ा उनतालीस। कल्पना chawla की हैरत अंगेज मुहिम के बारे में बातें करती रहीं। खलाई सफ़र पर जाने और वहाँ से ज़मीन को देखने के बारे में सोचकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, शालू ने कहा। शायद एक दिन हम में से भी कोई खलाई सफ़र पर जा सकता है, हिना मुस्कुराते हुए बोली। उसकी आँखें चमक रही थी। साल गुजरते गए, लेकिन बच्चे कल्पना chawla की बातें करते रहे। पहली फरवरी 2003 को कल्पना का स्पेस शटल Colombia हादसे का शिकार हो गया और उसमें मौजूद सातों खलाबाजों की मौत हो गई। पूरा Karnaal गम में डूब गया। हिना और उसकी सहेलियों को ये जानकर गहरा सदमा हुआ। वो बूढ़े बरगद के नीचे जमा हुई, मोमबत्तियाँ रोशन की और कल्पना के बारे में बातें की। बेशक वो हमारे साथ ना हो, लेकिन उनकी यादें हमेशा ज़िंदा रहेंगी, हिना ने कहा। उसकी आँखों में आँसू थे। शालू ने भर्राई हुई आवाज़ में बताया, कि कल्पना chawla कहा करती थीं, मैं खलाई mission के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूँगी। उन्होंने अपनी बात को सच कर दिखाया। सबका दावा था कि उनकी अजीम kurbani हमेशा याद रखी जाएगी। इसके बाद के सालों में हुकूमतों और यूनिवर्सिटियों में यहाँ तक कि अमेरिका के खलाई तहकीक के इदारे Nasa ने भी कल्पना chawla को मुख्तलिफ़ इनाम दिए। उनके नाम पर सड़कों, यूनिवर्सिटियों और इदारों के नाम रखे गए। एक दिन हिना ने हैरत और खुशी के साथ चिल्ला कर बताया, सफ़ा चालीस। अरे, क्या आपको मालूम है कि 2022 में कल्पना chawla के नाम पर एक Satellite भी लॉन्च हुआ था? वाकई, अब वो Aasman पर एक सितारे की तरह है। बच्चे बड़े होते गए और उनके दिल में कल्पना chawla की मोहब्बत बढ़ती गई। उनकी मेहनत और सफ़र से मुतासर होकर उन्होंने बड़े बड़े ख्वाब देखे और अपने शहर के हीरो की तरह सितारों तक पहुँच गए। अब हिना भी खलाई mission के लिए तैयार है। इस तरह Karnaal में कल्पना chawla की कहानी ने बच्चों के जहनों पर असर छोड़ा। एक बार फिर साबित हुआ कि ख्वाब चाहे कितनी छोटी आँखों के हों, आपको Sitaro Se aage भी ले जा सकते हैं। सफ़ा इकतालीस। मश्क। पढ़िए और समझिए। खला। ज़मीन और Aasman के बीच का वो इलाका जहाँ हवा, पानी, रोशनी और आवाज़ वगैरह कुछ भी नहीं है। सरगोशी। चुपके चुपके बातें करना काना फूसी। वाकई, सचमुच, हकीकत में। बुलंदी, ऊंचाई। खलाबाज, खला में सफ़र करने वाला। हैरत अंगेज, हैरत में डालने वाला। मुहिम, बहुत मुश्किल काम। सदमा, गम, अफसोस। mission, खास मकसद। दावा, यकीन के साथ कोई बात कहना। मुतासिर, असर कबूल करने वाला। सफ़ा बयालीस। सोचिए और बताइए। एक, हिना आसमानों के सफ़र पर क्यों निकल पड़ी? खाली जगह। दो, कल्पना chawla कहाँ पैदा हुई और उन्हें क्या पसंद था? तीन, उन्नीस सौ सत्तानवे में कल्पना ने ज़मीन से कितनी बुलंदी पर कितना वक्त गुजारा था? चार, कल्पना chawla की मौत पर बच्चों ने क्या दावा किया? पाँच, ये कैसे साबित हुआ कि ख्वाब चाहे कितनी छोटी आँखों के हों, आपको Sitaro Se aage भी ले जा सकते हैं। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। एक एक ऐसी खातून जिसने खाली जगह की तरफ़ उड़ान भरी। दो, खाली जगह में कल्पना ने स्पेस शटल Colombia पर उड़ान भरी।
सफ़ा तैतालीस। तीन, पहली फरवरी 2003 को कल्पना का स्पेस शटल Colombia, खाली जगह, का शिकार हो गया। चार, हिना और उसकी सहेलियों को ये जानकर गहरा खाली जगह हुआ। पाँच, हिना हर वक्त अपने ख्यालों में आसमानों की खाली जगह करती रहती। दर्ज ज़ैल सही बयान पर सही और गलत बयान पर गलत का निशान लगाइए। कल्पना chawla यहीं Karnaal में पैदा हुई थीं। खाली जगह। कल्पना chawla ने कहा था, मैं खलाई mission के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूँगी। खाली जगह। 2022 में कल्पना chawla के नाम पर एक Satellite भी लॉन्च हुआ था। खाली जगह। Karnaal में कल्पना chawla की कहानी ने बच्चों के जहनों पर असर छोड़ा। खाली जगह। ख्वाब चाहे कितनी छोटी आँखों के हों, आपको Sitaro Se aage भी ले जा सकते हैं। खाली जगह। ज़ैल में दिए गए मुअन्नस का मुज़क्कर लिखिए। मुअन्नस छोटी, मुज़क्कर खाली जगह, करती खाली जगह, बैठी खाली जगह, गहरी खाली जगह। सफ़ा चौवालीस। मिसाल के मुताबिक वाहिद की जमा बनाइए। सरगोशी, सरगोशियाँ, सरगोशियों। सहेली, खाली जगह खाली जगह। बुलंदी, खाली जगह खाली जगह। Mombatti, खाली जगह खाली जगह। kurbani, खाली जगह खाली जगह। कालम अलिफ और कालम बे में दी गई मालूमात का जोड़ बनाइए। कॉलम अलिफ, कल्पना ने स्पेस शटल Colombia पर उड़ान भरी। कल्पना chawla के नाम पर एक Satellite लॉन्च हुआ। कल्पना का स्पेस शटल Colombia हादसे का शिकार हो गया। उन्होंने ज़मीन से पैंसठ लाख मील की बुलंदी पर गुजारे। बे छह सौ तिहत्तर घंटे तैतालीस मिनट, दो हज़ार तीन, उन्नीस सौ सत्तानवे, दो हज़ार बाईस, सफ़ा पैंतालीस। ये बात किसने कही? उसका नाम लिखिए। एक, आज हम एक मशहूर खातून के बारे में पढ़ेंगे। खाली जगह। दो, शायद एक दिन हम में से भी कोई खलाई सफ़र पर जा सकता है। खाली जगह। तीन, वहाँ से ज़मीन को देखने के बारे में सोचकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। खाली जगह। चार, कल्पना chawla कहा करती थीं, मैं खलाई mission के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूँगी। खाली जगह। असातिज़ा के लिए हिदायत। कल्पना chawla के मुताल्लिक तलबा से ग्रुप में मुबाहिसा करवाया जा सकता है। ऑडियो या वीडियो में कल्पना chawla की कहानी को सुनवाने के मवाक़े फराहम करवाए जा सकते हैं। तलबा से इस सबक पर रोल प्ले करवाया जा सकता है। सफ़ा छियालीस। पहेली। एक थाल मोतियों से भरा, सबके सर पर औंधा धरा, चारों ओर वो थाल फिरे, मोती उससे एक ना गिरे। मरियम को खला तक पहुँचाने में मदद करें। यहाँ एक तस्वीर दिखाई गई है जिसमें नीचे की तरफ़ एक बच्ची बैठी हुई सोच रही है। ऊपर की तरफ़ एक खला की तस्वीर दिखाई गई है जिसमें सितारे और सैयारे दिखाए गए हैं। बच्ची भूल भुलैया के ज़रिए खला तक पहुँचने का रास्ता ढूंढ रही है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।